हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Gyanpur यूट्यूब चैनल पर। तो डेली क्लासेस current affairs की आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं हम, और आज भी आप लोगों की वही क्लासेस यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है। इस क्लास में हम डेली डिस्कस करते हैं current affairs के क्वेश्चंस के साथ साथ उन क्वेश्चन से जितने भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट स्टैटिक पॉइंट्स हो सकते हैं उन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी। तो प्लीज़ चैनल पर डेली विजिट कीजिए और चैनल पर जितने भी वीडियोस अपलोड किए जाते हैं प्रॉपरली वॉच कीजिए, चूँकि ये आपके एग्जाम्स के लिए बेहद ही फायदेमंद होने वाले हैं। ठीक है, चलिए आज के हम क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस को। तो आप लोगों का यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन बनता है, मोनिका मोहता को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो मोनिका मोहिता जो है इन्हें नियुक्त किया गया है स्विट्जरलैंड में भारत का नया राजदूत, यानी ऑप्शन यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में जो कि जानना बेहद ही जरूरी होता है आप सभी लोगों के लिए। तो स्विट्जरलैंड की बात आई है तो स्विट्जरलैंड जो है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित है और राजधानी यहाँ की बर्न बनती है। ठीक है, करेंसी यहाँ की स्विस फ्रैंक है और राष्ट्रपति सिमोनेटा सोमरुगा है। कौन है? तो सिमोनेटा सोमरुगा स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, इतनी चीजें क्लियर हुई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर बनता है, किसने कोविड नाइन्टीन महामारी के लिए 21 बिलियन डॉलर से अधिक की सहायता राशि देने की घोषणा की है? तो कोविड नाइन्टीन महामारी से के लिए जो है 21 बिलियन की जो सहायता राशि है वह सहायता राशि घोषित की गई है आपके जी ट्वेंटी देशों के द्वारा, यानी जी ट्वेंटी के द्वारा यह घोषणा की गई है कि वह कोविड नाइन्टीन महामारी के लिए 21 बिलियन डॉलर से भी अधिक की सहायता राशि प्रदान करेगा, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जी ट्वेंटी। चलो ये देखते हैं अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। तो बात आई है जी ट्वेंटी की, ठीक है, तो सबसे पहली बात तो जो जी ट्वेंटी है यह वित्तीय और आर्थिक मुद्दों पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए मुख्य मंच तथा वैश्विक आर्थिक प्रशासन के लिए प्राथमिक मंच है। ग्रुप ऑफ ट्वेंटी इसका फुल फॉर्म हो जाता है और जी ट्वेंटी जो है इसमें उन्नीस देश और यूरोपीय संघ का समूह है। स्थापना इसकी 26 सितंबर 1999 यानी 1999 में की गई थी और भारत जी ट्वेंटी का हिस्सा है। ठीक है, तो इसलिए ये क्वेश्चन हो जाता है इंपॉर्टेंट। चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, विश्व महासागरीय दिवस यानी वर्ल्ड ओशियन डे कब मनाया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम से पूछा जा सकता है। तो 8 जून को मनाया गया है, यानी ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन आप लोगों को कराए जाते हैं सभी बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं और इनके एग्जाम में बनने की संभावना ज़्यादा होती है। इन क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट स्टैटिक फैक्ट्स होते हैं उन सभी फैक्ट्स को भी इसलिए डिस्कस किया जाता है क्योंकि जो भी हाल ही न्यू, जो न्यूज होती हैं वो चर्चा में रहती हैं, तो उनसे रिलेटेड फैक्ट्स एग्जाम्स में बनते हैं, तो इसलिए यहाँ पर डेली बेसिस पर आप लोगों को उन्हीं से संबंधित फैक्ट्स भी डिस्कस कराया जाता है। चलिए अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी बनते हैं।
तो इस दिवस के मनाए जाने का जो मुख्य उद्देश्य है वह हमारे जीवन में महासागर के महत्व और इनके संरक्षण के लिए जरूरी प्रयासों के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने के लिए हर वर्ष 8 जून को मनाया जाता है, ठीक है। अच्छा, इस दिवस के मनाए जाने की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? तो संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन यूनाइटेड नेशंस के द्वारा इसे मनाए जाने की घोषणा की गई थी। 2020 की थीम क्या रही है? तो innovation for a sustainable ocean इस वर्ष की थीम रही है। क्या है? तो innovation for a sustainable ocean. ये थीम्स एग्जाम्स के लिए आपकी बेहद ही इंपॉर्टेंट बनती हैं, याद होनी चाहिए आप लोगों को। चलिए अब यूएन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यूनाइटेड नेशंस हो जाता है यूएन का फुल फॉर्म, संयुक्त राष्ट्र हिंदी में कहते हैं। अच्छा, स्थापना कब की गई गई? तो इसकी की गई थी तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क यानी यूएसए में है और सदस्य देशों की बात करते हैं तो 193 यानी एक सौ तिरानवे सदस्य देश इसमें शामिल हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन को। उससे पहले यहाँ पर और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं, उन्हें भी हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ जून महीने के जितने भी महत्वपूर्ण दिवस बन सकते हैं एग्जाम्स के लिए, उन्हें भी यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। तो अध्यक्ष एंटोनियो गुटेरेस हैं यूएन के। अब देख लेते हैं हम जून महीने में जितने भी महत्वपूर्ण दिवस बन सकते हैं उन सभी डेज को। तो सबसे पहली बात तो 1 जून की बात आती है। तो 1 जून को तीन महत्वपूर्ण दिवस को मनाया जाता है। पहला जो महत्वपूर्ण दिवस है वह हो जाता है विश्व दुग्ध दिवस। इस वर्ष की थीम क्या रही है विश्व, विश्व दुग्ध दिवस की? तो विश्व दुग्ध दिवस की 20वीं वर्षगांठ जो है इस वर्ष की थीम रही है। तो क्योंकि इस वर्ष 20वीं वर्षगांठ मनाई गई है और इस वजह से इस वर्ष की थीम भी इसी, इसे ही रख दिया गया है। और इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस भी 1 ही जून को मनाया जाता है। माता पिता दिवस भी 1 जून को मनाते हैं। तो इतने इंपॉर्टेंट डेज जो है तीन जो है फर्स्ट जून से बनते हैं। अब बढ़ते हैं सेकेंड जून की ओर। तो 2 जून यानी सेकेंड जून को मनाया जाता है तेलंगाना राज्य की स्थापना दिवस। और बात करेंगे 3 जून की तो विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। 5 जून की अगर हम बात करते हैं तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है और थीम रही है जैव विविधता। 14 जून की बात करेंगे तो विश्व रक्तदान दिवस और 20 जून को मनाते हैं विश्व शरणार्थी दिवस। 21 जून की बात करते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाते हैं, ठीक है। बात करेंगे 29 जून की तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और इस चैनल को अपने दोस्तों जितने भी स्टडी ग्रुप्स हैं वहाँ पर ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। इस जो वीडियो सीरीज है current affairs की, ये आप लोगों को मॉर्निंग में डेली प्रोवाइड की जाती है, तो प्लीज़ डेली आप लोग यहाँ पर आइए और बहुत कुछ सीख कर जाइए, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जितने भी आप लोगों को क्वेश्चंस कराए जाते हैं उन सभी क्वेश्चंस का एक बार रिवीजन भी कराया जाता है, जिससे चीज़ें आप लोगों को इसी वीडियो में क्लियर होती चले, ठीक है। और जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स होते हैं उन फैक्ट्स को बार बार हम आने वाले वीडियोस में डिस्कस करते हैं, जिससे कि आप लोगों के माइंड में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो अच्छे से सेट होते चलें, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं आगे के क्वेश्चंस को। तो आप लोगों का यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यूवीसी आधारित डिसइंफेक्शन कैबिनेट को किसने विकसित किया है? तो यह विकसित किया गया है ए आर सी आई और मेकिन्स दोनों के ही द्वारा, यानी ऑप्शन यहाँ पर ए और बी यानी उपर्युक्त दोनों ही करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों, तो ए आर सी आई और मेकिन्स ये दोनों ही इसमें सही हो जाएंगे ऑप्शंस, ठीक है। अब देख लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये जो यूवीसी आधारित कैबिनेट है या कोविड नाइन्टीन की सतह के संक्रमण को रोकने के लिए नॉन क्रिटिकल अस्पताल की वस्तुओं, प्रयोगशाला, वस्त्र और पीपीई किट्स को कीटाणु रहित करेगी। तो समझ में आई होगी बात। तो इसका क्या काम होता है यूवीसी का? तो यह मुख्य रूप से ये प्रयोगशाला, वस्त्र और जो भी पीपीई किट्स होते हैं उन्हें कीटाणु रहित करेगी। क्योंकि पीपीई किट्स पर जो है अगर बैक्टीरिया वो कोविड नाइन्टीन के पड़े रहते हैं, वायरस पड़े रहते हैं, तो क्या करते हैं कि ये संक्रमण फैलाते हैं और आपको पता ही है कितनी तेज़ी के साथ ये फैल रहा है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यूवीसी आधारित कैबिनेट का जो है इसका इसे बनाया गया है और ये काफ़ी जो है फ़ायदेमंद होने का इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो रोकथाम के लिए सहायक है। और दोस्तों कोविड नाइन्टीन महामारी बहुत तेज़ी के साथ पूरे विश्व में फैली हुई है, हमारे इंडिया में भी इसके लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। दो लाख से भी ज़्यादा जो है यहाँ अपने इंडिया में केसेस हो चुके हैं इसके। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग घर पे रहिए, घर पे ही पढ़ाई कीजिए, बहुत ज़रूरी काम होने पर ही घर से बाहर निकलिए, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर बनता है, किस राज्य सरकार ने मेघ संदेश ऐप को लॉन्च किया है? तो मेघ संदेश ऐप को लॉन्च कर दिया गया है कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा, यानी यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं अब इस ऐप से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो यह ऐप जो है यह बेंगलुरु में बारिश, बाढ़ और तूफान की अलर्ट पर वास्तविक समय की जानकारी प्रदान करेगा, ठीक है। तो एक बिल्कुल भी सटीक जानकारी प्रदान करने के लिए मौसम से रिलेटेड, वेदर से रिलेटेड यह एक ऐप है, ठीक है। अब देख लेते हैं हम इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट और भी इंफॉर्मेशन को। सबसे पहली बात हम कर्नाटक राज्य के बारे में भी अब यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि स्पेशल स्टेट से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में कर्नाटक की की गई थी और राजधानी यहाँ के बेंगलुरु है। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा जो कि बीजेपी पार्टी से जुड़े हुए हैं। गवर्नर की बात करेंगे तो वाजू भाई वाला यहाँ के गवर्नर हो जाएंगे। इसरो का मुख्यालय भी यहीं पर है, तो बेंगलुरु कर्नाटका में, ठीक है। कर्नाटक के उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो हैं अभय श्रीनिवासन ओका, ठीक है। कौन है? तो अभय निवासन जो है अभय श्रीनिवासन ओका यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हो जाएंगे। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे के क्वेश्चंस की ओर। उससे पहले यहाँ पर और भी पॉइंट्स दिए हुए हैं तो इन्हें भी देख लेते हैं। तो यहाँ का जो राजकीय पशु है कर्नाटक का हाथी है। हाथी जो है इसके साथ कर्नाटक के साथ साथ केरल राज्य का भी राजकीय पशु है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। राजकीय पक्षी यहाँ का भारतीय रोलर है और राजकीय वृक्ष की बात कर लेते हैं तो चंदन हो जाएगा। पांच पड़ोसी राज्य इसके साथ सटे हुए हैं, जैसे कि महाराष्ट्र हो गया, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ठीक है। लोकसभा की सीटों की बात करते हैं तो 28 सीटें यहाँ पर लोकसभा के लिए हैं, राज्यसभा के लिए 12 सीटें और विधानसभा की बात करें तो 224 सीटें वर्तमान में हैं। 225 सीटों पर यहाँ पर इलेक्शन होता है, लेकिन इलेक्शन में प्रॉब्लम्स होने की वजह से ये जो है एक सीट डारमेंट में चलेगी और 224 सीटों इस समय विधानसभा पर कार्यरत हैं लोग, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सी एस I R ने भारत में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो यह साझेदारी की गई है अटल इनोवेशन मिशन यानी एम के द्वारा, यानी ऑप्शन यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अटल इनोवेशन मिशन। तो वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने भारत में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए अटल इनोवेशन मिशन के साथ साझेदारी जो है साझेदारी की है। चलिए अब देख लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ और भी इंफॉर्मेशन के बारे में। बात आई है सी एस I R की, तो आप लोगों को इससे रिलेटेड भी फैक्ट्स थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो सी एस I R का क्या होता है फुल फॉर्म यहाँ पे देखेंगे तो council of scientific and industrial research हो जाता है, ठीक है। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद इसे हिंदी में कहते हैं। स्थापना इसकी 26 सितंबर 1942 यानी 1942 में की गई थी। डायरेक्टर जनरल इसके शेखर सी मंडे हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप लोगों को सी एस I R के बारे में भी पता होना चाहिए। चलिए अब मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर बनता है, रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड 2020 पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं जावेद अख्तर, यानी ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। सबसे पहली बात तो यह जो पुरस्कार है यह विज्ञान, शोध, शिक्षा और मनोरंजन के क्षेत्र में दिया जाता है। बात आई है जावेद अख्तर की, तो ये हिंदी सिनेमा के मशहूर लेखक और गीतकार हैं। तो I hope की चीज़ें यहाँ पर क्वेश्चन से रिलेटेड भी क्लियर हुई होंगी। दोस्तों हम सभी क्वेश्चंस को इसलिए थोड़ा सा फास्ट वे में लेकर चल रहे हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आप लोगों को बहुत ही कम समय में यहाँ पर करवा जो है कराया जा सके। इसलिए हम लास्ट में रिवीजन को भी रखते हैं जिससे कि चीज़ें आप लोगों को क्लियर भी हो सकें और हम चीज़ें जो है क्वेश्चंस को अपने यहाँ पर तेज़ी के साथ देख भी सकें। चूँकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती है तो बच्चे थोड़ा सा वीडियो से भागने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे के क्वेश्चंस की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, किसने कैंसर के जल्द इलाज के लिए मैग्नो मैग्नेटो कैलोरिक जो है ये मैग्नेटो कैलोरिक है और ये सामग्री है एक तरह की तैयार की है। किसके द्वारा तैयार की गई है ये मैग्नेटो कैलोरिक सामग्री? तो यह जो मैग्नेटो कैलोरिक सामग्री है यह कैंसर के इलाज के लिए काम आएगी और इसे तैयार किया गया है ए आर सी आई के द्वारा, यानी ऑप्शन यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ए आर सी आई। तो मैग्नेटो कैलोरिक जो ये सामग्री है एक तरह की कैंसर से इलाज करने के लिए एक आ, कहते हैं, कह सकते हैं कि बेहद ही इम्पोर्टेंट सामग्री है और यह काफ़ी काम आने वाली है। चलिए देख लेते हैं अब इन इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की को। सबसे पहली बात तो ये जो आ, आ, मैग्नेटो कैलोरिक सामग्री है, एक ऐसी वस्तु है जिसमें एक चुंबकीय क्षेत्र लगाने या हटाने से वस्तु गर्म या ठंडी होती है और इस तरह यह नियंत्रित हीटिंग देने में सक्षम होगी। तो कुल मिलाकर के यह जो है हीटिंग के द्वारा यह काम करेगी, ठीक है। अब बात आई है ए आर सी आई की, तो आप लोगों को इससे भी रिलेटेड थोड़ा सा फैक्ट्स पता होना चाहिए। तो ए आर सी आई क्या होता है इसका फुल फॉर्म? तो international advanced research centre for powder metallurgy and new materials हो जाता है ए आर सी आई का फुल फॉर्म, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इसे थोड़ा सा हिंदी में इसके क्या कहेंगे। तो धातु शोधन एवं नई सामग्री के लिए अंतर्राष्ट्रीय उन्नत अनुसंधान केंद्र, ठीक है, ये हो जाता है आपका फुल फॉर्म। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दिया हुआ है आप लोगों का यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, इससे पहले थोड़ा सा ये जूम आउट हो गया है, इसको लिमिट में करें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर बनता है, किसने अंतरिक्ष सिचुएशनल अवेयरनेस यानी डबल एस ए और एस्ट्रोफिजिक्स के क्षेत्र में सहयोग के लिए एरीज के साथ समझौता किया है? तो यह समझौता किया गया है इसरो के द्वारा, यानी ऑप्शन यहाँ पर भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो अंतरिक्ष सिचुएशनल अवेयरनेस और एस्ट्रोफिजिक्स के क्षेत्र में सहयोग के लिए एरीज के साथ इसरो ने अभी समझौता किया हुआ है। चलिए अब बात आई है इसरो और एरीज की, तो हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को इसरो से रिलेटेड, ठीक है। तो बात आई है इसरो की, तो आप लोगों को पता है कि इसरो से रिलेटेड एग्जाम्स में क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं। तो सबसे पहली बात तो इसरो का जो फुल फॉर्म क्या होता है इसे पता होना चाहिए। तो होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। क्या है यह? तो इसरो जो है यह भारत की स्पेस एजेंसी होती है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन हिंदी में कहेंगे। मुख्यालय इसका बेंगलुरु यानी कर्नाटक में है। स्थापना की बात करते हैं तो 15 अगस्त 1969 यानी उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी। संस्थापक इसके विक्रम साराभाई हैं। अध्यक्ष कौन है? तो के सिवन इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। तो इसरो से रिलेटेड जितने भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एग्जाम्स के लिए बन सकते थे सभी फैक्ट्स आप लोगों ने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। अब हम बढ़ते हैं आगे के कुछ क्वेश्चंस की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, इंग्लैंड का जेम्स वाट 2020 पुरस्कार किसने जीत लिया है? तो मधु माधवी के द्वारा इसे जीत लिया गया है, यानी ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो इंग्लैंड का है ये जेम्स वाट 2020 पुरस्कार और उसे मधु माधवी के द्वारा जीता हुआ है। अब देख लेते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो आईसीई पब्लिशिंग हाउसिंग लंदन हर वर्ष किसी एक उत्कृष्ट जो है शोध पत्र रिसर्च आर्टिकल के लिए जेम्स वाट अवार्ड से सम्मानित करता है। तो मधु माधवी जो है हमारे इंडिया के बिहार राज्य से हैं और इन्होंने ये अवार्ड जीता है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, एग्जाम से बन सकती है। चलिए अब हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब मनाया गया है? तो सात जून को मनाया गया है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, यानी ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की ओर। तो इस दिवस के जो मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य है वह विभिन्न खाद्य जनित जोखिमों और इसके रोकथाम के उपायों के बारे में लोगों को जागरूक करना है। तो बात आई है डब्ल्यू एच ओ की, तो इसके बारे में भी थोड़ा पॉइंट हम देखेंगे। इससे पहले जो है इसे मनाए जाने की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? तो डब्ल्यू एच ओ के ही द्वारा इसे मनाए जाने की घोषणा की गई थी। थीम इस वर्ष की रही है फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस, ठीक है, तो इस वर्ष की ये थीम रही है। चलिए थोड़ा सा डब्ल्यू एच ओ के बारे में भी हम यहाँ पर देखेंगे। तो बात आई डब्ल्यू एच ओ की, तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है इसका फुल फॉर्म, विश्व स्वास्थ्य संगठन हिंदी में कहते हैं। स्थापना इसकी 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। अमेरिका इसकी सदस्यता अब छोड़ चुका है। अमेरिका के द्वारा इसे भारी मात्रा में जो है फंड अवेलेबल कराया जाता था, लेकिन अब इसे कोविड नाइन्टीन और भी संबंधित जानकारियों के समय पर अपडेशन न देने की वजह से अमेरिका ने इसे छोड़ दिया है, यानी संस्था से अपना नाता तोड़ लिया है। अब ब्राज़ील भी अपना नाता तोड़ने वाला है। अभी मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को इसकी जानकारी दी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस को। उससे पहले यहाँ पर मुख्यालय देख लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय पड़ता है। जो है इसके अध्यक्ष हैं टेड्रोस एधनोम, इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, पूर्व विश्व जिम्नास्टिक्स चैंपियन कर्ट थॉमसन का निधन हुआ है, यह किस देश के थे? तो ये पूर्व विश्व जिम्नास्टिक रहे हैं कर्ट थॉमसन और इनका हाल ही में निधन हो गया है। और ये जो है आपके अमेरिका देश से संबंधित है, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। चलिए देख लेते हैं अमेरिका से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो अमेरिका जो है यह उत्तरी महाद्वीप में स्थित है। कहाँ पर पड़ता है? तो उत्तरी महाद्वीप में इसकी लोकेशन पड़ती है विश्व में, ठीक है, जिसे आप लोग यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के नाम से जानते हैं। राजधानी यहाँ की वॉशिंगटन डीसी है। अच्छा, ये जो डीसी आता है इसका फुल फॉर्म क्या होता है यहाँ पर? तो ये हो जाता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। करेंसी यहाँ पर अमेरिकी डॉलर चलती है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं। अमेरिका की एक फेमस स्पेस एजेंसी है, आप लोगों को पता ही होगा, नासा इसका नाम है, और इसका भी मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में ही है। वॉशिंगटन जो कैपिटल है अमेरिका की, यह पोटोमैक नदी के किनारे पर बसी है। और अमेरिका की संसद कौन सी है? तो इसकी संसद को कांग्रेस संसद कहते हैं। तो इतनी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए यहाँ पर। अब हम बढ़ेंगे आगे के क्वेश्चंस की ओर। उससे पहले आप लोग यहाँ पर एक पॉइंट्स और नोट कर लीजिए। ये जो मिसोरी नदी है यह यूएसए की सबसे लंबी नदी हो जाती है, यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की सबसे लंबी नदी अगर पूछता है एग्जाम्स में तो मिसोरी हो जाएगी। अब हम बढ़ेंगे आगे के क्वेश्चंस की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, किस एयरपोर्ट को प्लेटिनम मान्यता प्राप्त हुई है? तो हैदराबाद राजीव गांधी जो है हवाई अड्डा, इसे प्लेटिनम मान्यता दे दिया गया है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, देख लेते हैं क्या बनता है इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। तो हैदराबाद जो राजीव गांधी जो ये एयरपोर्ट है, इस हवाई अड्डे की स्थिति कहाँ पर पड़ती है, तो ये पूछा जा सकता है। तो तेलंगाना राज्य में यह हैदराबाद राजधानी जो कि राजीव गांधी हवाई अड्डे के नाम से जाना जाता है, तेलंगाना में पड़ेगा, ठीक है। अब मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, किसने 500 करोड़ रुपए के पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड स्थापित करने की घोषणा की है? तो 500 करोड़ रुपए के पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड को जो है डेवलपमेंट फंड को स्थापित किया जाएगा आरबीआई के द्वारा, यानी ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मूव करेंगे आरबीआई से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो आरबीआई का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है इसका फुल फॉर्म। भारत में सभी बैंकों को आरबीआई के द्वारा ही रेगुलेट किया जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक हिंदी में कहेंगे, स्थापना की बात करेंगे तो 1 अप्रैल 1935 यानी 1935 में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुंबई में पड़ता है। गवर्नर 25वें नंबर के गवर्नर, इस बार ये नंबर भी आप लोगों को पता होना चाहिए, क्रम पूछ लेता है, ठीक है, एग्जाम्स में। तो श्री शक्तिकांत दास जो है 25वें नंबर के गवर्नर बने हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा तथा जितने भी स्टडी ग्रुप्स हैं वहाँ पर शेयर करना ना भूलिएगा। मैं बार बार आप लोगों से इसलिए कहता हूँ क्योंकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होगी तो आप लोगों की ये जो Gyanpur फैमिली है ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करेगी और ज़्यादा बच्चों के साथ हम जुड़ सकेंगे और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज प्रोवाइड कर सकेंगे। यहाँ पर जो है ये current affairs की क्लासेज जो प्रोवाइड की जाती है मॉर्निंग में दी जाती हैं आप लोगों को, उसके बाद भी कुछ और भी जीके जीएस की जो क्लासेस अगर बनती हैं, इंपॉर्टेंट लगती हैं तो आप लोगों को वो भी प्रोवाइड किया जाता है टाइम टू टाइम। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे वीडियोस की टाइम टू टाइम आप लोगों को नोटिफिकेशन भी मिलती रही है। चलिए अब बकवास तो फिलहाल मैंने ज़्यादा ही कर दी, आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा, लेकिन अब हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, बकवास नहीं है, वाकई में मैं सच में कह रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर बनता है, चिरंजीवी सरजा का निधन हुआ है, यह कौन थे? तो चिरंजीवी जो सरजा हैं ये एक अभिनेता हैं और इनका निधन हो गया है। अच्छा, अब ये चिरंजीवी जो सरजा हैं इनका निधन हुआ है, अब इनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बनता है। तो ये कौन, किस, कहाँ के अभिनेता थे? कहने का मतलब है ये बॉलीवुड में काम करते थे या कहाँ के, या हॉलीवुड या फिर किस टाइप के अभिनेता थे? तो ये थे कन्नड़ के अभिनेता, यानी कुल मिलाकर के, ठीक है। तो कन्नड़ अभिनेता थे चिरंजीवी सरजा और इनका हाल ही में निधन हो चुका है। आ, अब मूव करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर बनता है, किस देश ने कोरोना ट्रेसर बीडी ऐप को लॉन्च किया है? तो बांग्लादेश ने कोरोना ट्रेसर बीडी ऐप को लॉन्च कर दिया है, यानी ऑप्शन यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मूव करेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की ओर। तो बांग्लादेश में जो कोरोना वायरस से संक्रमितों के आस पास जो लोग रहते हैं उनको ट्रैक जो है करने के लिए यह ऐप लॉन्च किया गया है। अच्छा, ये ऐप लॉन्च किया है बांग्लादेश के द्वारा। तो आप लोगों को बांग्लादेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर बता दे बताते हुए चलते हैं, चूंकि ये लास्ट क्वेश्चन है।
तो राजधानी यहाँ की ढाका है, करेंसी चलती है टका। प्रधानमंत्री कौन है? तो शेख हसीना बांग्लादेश की प्रधानमंत्री पीएम हो जाएंगी। राष्ट्रपति कौन है? तो अब्दुल हामिद यहाँ के राष्ट्रपति हैं। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बांग्लादेश भारत के साथ सबसे लंबी बाउंड्री लाइन को शेयर करती है। कितनी लंबी है? तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर के लगभग ये समथिंग जो है बाउंड्री लाइन शेयर करती है। तो चीज़ें क्लियर हुई होंगी इस क्वेश्चन से रिलेटेड। अच्छा, बांग्लादेश और इंडिया के बीच में कौन सी बाउंड्री लाइन होकर के गुजरती है? तो यह बाउंड्री लाइन जो हो जाती है रेड क्लिफ के नाम से जानी जाती है और यही रेड क्लिफ लाइन इंडिया और पाकिस्तान के बीच में भी है। अच्छा, मैकमोहन रेखा कौन सी किस कंट्रीज़ के बीच में है? तो हमारे इंडिया और चाइना के बीच में है। डूरंड रेखा जो है कहाँ पर पड़ती है, कौन से देशों के बीच में? तो आप लोग इसे हमें कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। ये आप लोगों का क्वेश्चन ऑफ द डे हो जाएगा जीके का, ठीक है। चलिए अब बढ़ेंगे आगे के पॉइंट्स की ओर और रिवीजन का सेशन यहाँ से शुरू होता है। तो चलिए फटाफट हम दो मिनट में इसका इन सभी क्वेश्चंस का एक बार फिर से आप लोगों को रिवाइज करा देते हैं, जिससे चीज़ें आप लोगों को अच्छे से याद आ जाए। मोनिका मोहता को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो स्विट्जरलैंड में नियुक्त किया गया है इन्हें नया राजदूत। चलिए आगे के क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, किसने कोविड नाइन्टीन महामारी के लिए 21 बिलियन डॉलर से अधिक की सहायता राशि देने की घोषणा की है? तो जी ट्वेंटी के द्वारा प्रदान की जाएगी यह राशि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व महासागरीय दिवस यानी वर्ल्ड ओशियन डे कब मनाया गया है? तो 8 जून को मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूवीसी आधारित डिसइंफेक्शन कैबिनेट को किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो आर के जो है ए आर सी आई के द्वारा इसे विकसित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ए आर सी आई के साथ साथ मैकिन्स है, ठीक है। किस राज्य सरकार ने मेघ संदेश ऐप को लॉन्च किया है? तो कर्नाटक के द्वारा यह लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सी एस I R ने भारत में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो अटल इनोवेशन मिशन के द्वारा यह साझेदारी की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड का पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो जावेद अख्तर बन गए हैं ये पहले व्यक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर बनता है, किसने कैंसर के जल्द इलाज के लिए मैग्नेटोकैलोरिक सामग्री को तैयार कर लिया है? तो ए आर सी आई के द्वारा इसे तैयार कर लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अंतरिक्ष सिचुएशनल अवेयरनेस और एस्ट्रोफिजिक्स के क्षेत्र में सहयोग के लिए एरीज के साथ समझौता किया है? तो इसरो के द्वारा यह समझौता किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, इंग्लैंड का जेम्स वाट 2020 पुरस्कार किसने जीता है? तो मधु माधवी के द्वारा इसे जीत लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब मनाया गया है? तो 7 जून को मनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर हम बढ़ते हैं तो पूर्व विश्व gymnastic champion Kurt Kurt Thompson का निधन हुआ है, यह किस देश के थे? तो यह अमेरिका के हैं। किस एयरपोर्ट को प्लेटिनम मान्यता प्राप्त हुई है? तो हैदराबाद राजीव गांधी हवाई अड्डे को यह प्लेटिनम की मान्यता प्रदान कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने 500 करोड़ रुपए के पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट फंड स्थापित करने की घोषणा की है? तो आरबीआई के द्वारा यह घोषणा की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर बनता है, चिरंजीवी सरजा का निधन हुआ है, ये कौन थे? तो ये कन्नड़ अभिनेता थे। चलिए इससे पहले अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, किस देश ने कोरोना ट्रेसर बीडी ऐप को लॉन्च किया है? तो बांग्लादेश के द्वारा लॉन्च कर दिया गया। तो दोस्तों यहाँ पर हमने सभी क्वेश्चंस को अच्छे से कवर किया, सभी क्वेश्चन के स्टैटिक पॉइंट्स को भी डिस्कस किया। उसके बाद हमने यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन थे उनका एक बार आप लोगों के सामने सब सभी क्वेश्चंस का रिवीजन भी करा दिया। अब आप लोग बताइए इससे बेहतर क्लासेस आप लोगों को कहाँ पर प्रोवाइड हो सकती हैं। तो चीज़ें आप लोगों को समझ में भी यहाँ पर आ रही होंगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आना ही चाहिए, क्योंकि इससे बेहतर और कैसे पढ़ाया जा सकता है। ठीक है, तो अगर है तो फिर आप लोग कमेंट भी हमें बता सकते हैं, अपने सुझाव भी दे सकते हैं और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और दोस्तों में अपने शेयर ज़रूर से ज़रूर करें। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।